इसराइल पिछले नौ महीनों से गाजा में हमास के लड़ाकों से जूज रहा है इसी बीच इरान से भी उसका सीधा संगर्ष हो चुका है दोनों में युद्ध छेड़ने तक की नौबतान पड़ी थी लेबनान से भी इसराइल को कड़ी टककर मिल रही है इन सब के अलावा अब यमन के हूतीवी द्रोही भी इसराइल से सीधा भीड़ने लगे है लड़ाके ड्रोन से लेकर लंबी दूरी की बैलेस्टिक मिसाईल एदाग रहे हैं इसराइली बलो के मुताबिक हूतीवी द्रोही दोसों से ज्यादा बार इसराइल पर हवाई हमले कर चुके हैं मगर बीते 19 जुलाई 2024 की दर्मियानी रात को हूतीव के एक ड्रोन ने इसराइली सुरक्षा कवच को भेदते हुए राजधानी तेल अविव में जम कर तबाही मचाई जिस से इसराइल का सबसे सुरक्षित माने जाने वाला एर डिफेंस सिस्टम आइरन डोम फिर से सवालों के घेरे में आ गया है अकेला आइरन डोम ही नहीं बलकि सी डोम और बाकी एर डिफेंस सिस्टम हूतीव के ड्रोन के आगे गच्चा खा गए यही वज़े रही कि ड्रोन ने अपना काम करते हुए एक इमारत को शती ग्रस्त कर दिया इस हमले में एक इसराइली शक्स की मौच समेथ करीब दस लोग घायल हो गए खास बात है कि इस हमले के बेहत करीब ही अमेरिकी दूतावास भी था जो फिलहाल इस खत्रे से बच गया है मगर इस दावे से भी इंकार नहीं किया जा सकता कि हूतियों के निशाने पर अमेरिका दूतावास भी हो सकता था अपनी सरजमी पर हूतियों के पहले ड्रोन अटेक से बौखलाई इसराइल ने भी तुरंत यमन के पोत पर जबरदस्थ हमला कर अपना हिसाब चुकता किया इस हमले में बिजली स्टेशन और एक तेल रिफाइनरी को निशाना बना कर तबाह कर दिया गया इसमें आठ से ज्यादा लोगों की मौत हो गई जबकि 80 से ज्यादा लोग घायल हो गए दावा किया जा रहा है कि हूतियों पर जोरदार हमले के बाद भी इसराइल शान्त नहीं बैठा है इसराइल ने हूति ड्रोन की घुसपैट पर जाच बिठा दी है बताया जा रहा है कि हूतियों के हमले ने एक बार फिर मानव रहित विमान यानी UAV के खिलाफ इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम की कमजोरी को सामनिला दिया है UAV अपनी धीमी गती कम उचाई पर उडान भरने के कारण हाई स्पीड रॉकेट मिसाइलों के मुकाबले राडार में आने से बच जाते हैं इन UAV ड्रोन को ट्रैक कर पाना और सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलों से रोक पाना मुश्किल हो जाता है जिसके चलते ये दुश्मन देश की सीमा में चकमा दे कर अपने काम को अंजाम दे देते हैं हूती वी द्रोहियों के सैने प्रवक्ता याया सारी ने भी इसराइल में खलबली मचाने वाले ड्रोन के बारे में बताया कि ये एर डिफेंस सिस्टम से लेकर रेडार तक के चंगुल से बच निकलता है इसराइली सेना ने हमलावा ड्रोन को इरान का बताते हुए कहा कि ये ले टेस्ट समद 3 ड्रोन है हाला कि हूती समू ने इसे खुद का ड्रोन बताया है रिपोर्ट्स के मुताबिक अपग्रेड़िट समद 3 एक हूती UAV है जो 2.8 मीटर लंबा है इसका विंग स्पैन 4.5 मीटर है जबकि इसकी रेंज करीब 1500 से 1800 किलो मीटर है और ये 200 किलो मीटर प्रती घंटे की स्पीड से उड़ान भर सकता है खास बात है कि यमन से तैल अविव की दूरी 2000 किलो मीटर से ज्यादा है ऐसे में इस बात से गुरेज नहीं किया जा सकता कि हमले में इस्तेमाल किया गया UAV या तो समद सिरीज ड्रोन का अपग्रेड़िट या कोई अन्य मॉडल हो सकता है धावा है कि तैल अविव पर हमला करने वाला हूती ड्रोन एक समद 3 ड्रोन था इसका पेलोड कम कर दिया गया था जिससे वो ज्यादा दूरी तै कर सके समद सिरीज में जासूसी और स्ट्राइक ड्रोन की एक अच्छी खासी लिस्ट है जिसमें समद एक स्पाई UAV और समद 4 तीन मीटर लंबा स्ट्राइक ड्रोन है हूती लडाके कासेफ 1 और कासेफ 2 के आत्मगाती ड्रोन भी ऑपरेट करते हैं जिन्हें कम लागत वाले और कम उपरेशनल रेंज वाले UAV माना जाता है कासेफ सिरीज के ड्रोन की रेंज 1.500 से 200 किलोमेटर है हाल ही में इन ही ड्रोन्स ने लाल सागर में अमेरिका और बिटिश वार्शिप को निशाना बनाया था ऐसे में कहा जा सकता है कि इरान समर्थेत खूती विद्रोही इसराइल के लिए नया सिर्दर्द बनकर सामने आये हैं